हलो बच्चो बच्चो आज हम कुछ बच्चो का डाउट स्वल्व करेंगे तो चलिए बच्चो देखिए एक श्ट्रूडन्स ने डाउट कमेंट में लिखा है तो उसके डाउट को हम स्वल्व करते हैं और question है if the sum of 0 of 3x square minus k x plus 6 is 3 then find the value of k बच्चो यह एक quadratic polynomial है और इसमें sum of 0s दिया हुआ है that is 3 हमें इस question में value of k निकलना है तो बच्चो चलिए देखते हैं कि value of k क्या होगा तो बच्चो देखिए कि इस question में हमें पहले given क्या-क्या है जो term हमें given है उसको हम पहले लिख लेंगे तो देखिए कि इस question में हमें coefficient of x square दिया हुआ है coefficient of x भी दिया हुआ है और constant terminal दिया हुआ है sum of 0 भी दिया हुआ है तो बच्चो देखिए solution में देखिए a equal to 3 दिया हुआ है b equal to minus k दिया हुआ है और sum of 0s sum of 0s equal to 3 भी दिया हुआ है यह सभी question में दिये हुए हैं तो बच्चो हम इसके relation को verify कर लेते हैं हम पता चल जाएगा क्या है value के का तो देखिए sum of 0 equal to भी दिया हुआ है alpha plus beta equal to minus under bracket coefficient of x upon coefficient of x square तो भी देखिए हमें coefficient of x square दिया हुआ है फिरी coefficient of b minus k और sum of 0 भी दिया हुआ है कि थिरी है तो हम बचो इस concept को खली relate कर दने की जरूरत है answer सामने आपके आ जाएगा देखिए sum of 0 मान लिया कि alpha and beta इसके दो 0 होंगे तो sum of 0 दिया हुआ है थिरी तो alpha plus beta का sum क्या आएगा थिरी थिरी minus under bracket coefficient of x तो बचो देखिए coefficient of x क्या है minus k तो यहां लिखिए under bracket minus k upon coefficient of x square तो बचो एक कितना है थिरी दिया हुआ है question में अब बचो देखिए 3 equal to minus minus plus हो गया यह k upon 3 हो गया बचो जब cross multiply करेंगे तो 9 equal to k by cross multiplication बचो जबने cross multiplication किया तो पया k equal to 9 है so the value of k is 9 बस बचो यही आपका answer है बचो उससे देखा है है तो इस question में कोई difficult topic दिया हुआ नहीं है बस यूशूड है clear concept of mathematics अगर आपको basic concept of mathematics clear है तो आप दिये हुए question को सिफ concept को relate कर देंगे तो आपका question automatically solve हो जाएगा और वही हमने यहां पर किया कि ए दिया हुआ है बी दिया हुआ है sum of 0 भी दिया हुआ है हमने concept लगाया कि sum of 0 equal to minus under bracket coefficient of x upon coefficient of hex score होता है और हमने उसके value को substitute कर दिया solve किया तो आया कि equal to 9 this is your answer बच्चों उम्मिद करता हुँ कि यह doubt आपका clear हो गया होगा